गुड मॉर्निंग, कैसे हो आप लोग? तो अब एक QUESTION आया हुआ बच्चों का, बहुत दिनों से QUESTION पे डाउट्स है कि सर एक ECB वाला QUESTION है, FOREX का QUESTION है और ये एग्जाम में भी आया है न्यू सिलेबस का, कुछ नया टाइप का QUESTION. बोले सर इस QUESTION को करवा दीजिए प्लीज़। टाइम कम होने की वजह से मैं थोड़ा सा लेट हो गया, पर QUESTION आपके सामने है। इस QUESTION पे थोड़ी बहुत चर्चा मुझे करना पड़ेगा क्योंकि इस QUESTION में वाकई वाकई खास बात है, जिनका FOREX पूरी तरह से कंप्लीट हो भी चुका है तो भी ये QUESTION नहीं बनने वाला अगर टीचर ने पहले से नहीं करवाया है तो। तो ये बेहतरीन QUESTION है, पर उससे पहले एक बात मैं आपसे करने वाला हूँ, एक इम्पॉर्टेंट। ये जो टेस्ट ले रहा हूँ मैं अभी बच्चों के टेस्ट ले रहा हूँ, अब मुझे एक बात जो आपसे करना ज़रूरी था कि बच्चे क्या कर रहे हैं, जैसे म्यूचुअल फंड का QUESTION है, म्यूचुअल फंड का, तो और आंसर आया, आंसर आया 3250.725 यूनिट्स। म्यूचुअल फंड में यूनिट्स में यूनिट्स निकालते हैं यार, एनएवी निकालते हैं, एनएवी में हमें यूनिट्स निकालना पड़ता है कई बार, तो इस तरह से आंसर आया। तो बच्चे क्या कर रहे हैं, बच्चे सोचते चलो ना यार राउंड ऑफ कर देते और बोलते 3251 यूनिट्स अप्रॉक्स, इस तरह से कर देते। अभी मैं जो चेक कर रहा हूँ ना, कॉमन प्रॉब्लम में दिख, अ, सर अप्रॉक्स करने में दिक्कत क्या है? बेटे बिल्कुल मत करना अप्रॉक्स। उसकी वजह उसकी वजह क्या यूनिट्स फ्रैक्शन में इश्यू किया जा सकता है? यस, आंसर तो यस है। SFM में तो शेयर्स भी फ्रैक्शन में इश्यू कर सकते, तो यूनिट्स तो इश्यू कर ही सकते हैं। तो यूनिट्स फ्रैक्शन में इश्यू कर सकते, तो आप राउंड ऑफ क्यों कर रहे हो सर? आप पूरा बताओ ना, कम से कम पॉइंट के बाद दो डिजिट तो कम से कम लीजिए। अच्छा सर अगर फ्रैक्शन कर भी देते तो दिक्कत क्या है? आंसर तो हमारा बेटे, मैंने आंसर शीट देखा हुआ है बच्चों का जिन्होंने मुझे पहुंचाया था कि सर देखो थोड़ा सा राउंड ऑफ किया और आंसर जी, जो हमको दिया नंबर वो जीरो दिया। रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, म्यूचुअल फंड में स्पेशली यूनिट्स को राउंड ऑफ नहीं करोगे। पॉइंट के बाद कितना डिजिट, कम से कम दो डेसिमल प्लेसेस तो आपको लिखना पड़ेगा। ये बताना था, बता दिया, आप याद रखोगे भाई, क्योंकि आंसर शीट मैंने देखा हूं बच्चों की जो आईसीएआई ने चेक करके पहुंचाया, जीरो नंबर दिया, यूनिट्स राउंड ऑफ किया, बस इसी वजह से। ओके सर, तो इसको छोड़ते हैं, हम चलते हैं QUESTION पे। QUESTION है ये आपके सामने, बिल्कुल इत्मीनान से पढ़ते हैं कि है क्या QUESTION, बोल क्या रहा है। तैयार हो? यस सर।
तो लिखा हुआ है K Limited currently operates from 4 different buildings and wants to consolidate its operation into one building, which is expected to cost rupees 90 crores. यहां तक क्या है? यहां तक कुछ है नहीं है। चार अलग-अलग बिल्डिंग में काम हो रहा है, तो हम लोगों का K Ltd का ये सोचना है क्यों अलग-अलग जगह से काम करें, एक ही जगह से काम कर लेते, कंसोलिडेटेड करना चाहते हैं, एक ही बिल्डिंग से काम करना चाहते हैं। अब भाई एक ही बिल्डिंग से काम करोगे तो आपको एक्सपेंशन करना पड़ेगा, उसके लिए पैसा लगेगा। तो इन्होंने डिसाइड किया, the board of K Ltd had approve the above plan and fund, fund चाहिए, fund the above cost, agree to avail an external commercial borrowing, ECB। पैसा चाहिए, पैसा कहां से आएगा? पैसा या तो इंडिया से ही कहीं से उठा लो रुपया, या तो फिर बाहर से पैसा उठाइए। और किसके थ्रू? एक्सटर्नल Commercial Borrowing के थ्रू आप पैसा, ECB के थ्रू पैसा उठाना चाहते हो। और कौन सी करेंसी में पैसा आने वाला है? Pound 10 millions from G Bank Limited. वहां का कोई G Bank Limited होगा, वहां से मिलने वाला है पाउंड 10 मिलियंस। सर इसका मतलब हमें 90 करोड़ रुपए की जरूरत है। जी सर, 90 करोड़। और हमको 10 जीबी, सॉरी GBP मतलब पाउंड 10 मिलियन, 10 मिलियन पाउंड हमारे पास आने वाला है, मिलियंस। तो सर इसका मतलब है पाउंड 10 मिलियंस बराबर हो जाएगा 90 करोड़ का। हाँ, या तो एक्सचेंज रेट दिया रहेगा और एक्सचेंज रेट कहीं ना कहीं आपको दिया रहेगा, ठीक है, ओके सर। अभी सर, अभी सर बात कितनी समझ में है, बात बस सिंपल सी ये समझ में आई है। अभी तक मैंने QUESTION पढ़ा, मुझे ये समझ में आया कि पैसों की ज़रूरत है और पैसे हम लोग इंडिया से ना लेकर हम यूके से पैसा ले रहे हैं, पाउंड में पैसा ले रहा है। और कितना, कितना उधार लिया जा रहा है? पाउंड 10 मिलियंस। कहाँ से? कोई G Bank Limited से। ऑन द फॉलोइंग कंडीशंस, जो लोन है will be avail कब? 1 April 2019 को, और interest payable on half yearly, half yearly rest. Half yearly rest का मतलब सर कंपाउंडिंग, बेटे कंपाउंडिंग नहीं, इंटरेस्ट जो पे किया जा रहा है 6 महीने का पे कर देंगे, फिर 6 महीने का पे कर देंगे। अगर 4% है साल भर का तो 4% ही लगेगा, पहले 2% लगेगा फिर 2%, मतलब इंटरेस्ट जो है वो पेमेंट हो रहा है, ठीक है, यहाँ तक ओके सर, ठीक है सर। कितने साल के लिए ये कहाँ दिया है, चलो आगे बढ़ते फिर देखते हैं। बेटे ये एक टेंशन है, एक्चुअल में मैं बताऊँ ये एक टेंशन है आपके पास। Average loan maturity will be 3.4 years with an overall tenure of 5 years. ये एक टेंशन है।
लोन कितने समय के लिए लिया जा रहा है, 5 साल के लिए लिया जा रहा है कि 3.4 इयर्स के लिए लिया जा रहा है। और ये सर ये average loan maturity life will be 3.4 years है क्या एक्चुअल में? बात सही है। और फिर ये बस यही तो है, अगर ये लाइन नहीं दिया रहता लोन जो है ओवरऑल 5 इयर्स के लिए तो बात ही खत्म हो जाती है। पर ये क्या समस्या है, ये, ये मेरी बात समझ में नहीं आई। आगे देखते हैं, शायद बाद में हम इस पर डिस्कशन करेंगे आराम से। Upfront fee 1.20%। Upfront fee का मतलब प्रोसेसिंग फीस, प्रोसेसिंग फीस लगेगा। प्रोसेसिंग फीस क्या हर साल पेमेंट करना होता है, 5 साल के लिए या 3.4 इयर्स के लिए, जो भी हो, पर प्रोसेसिंग फीस कब लगता है? इतने तो आप सीए लोग हो, समझदार हो। प्रोसेसिंग फीस कब लगता है? बिगिनिंग में, जब भी लोन आपको मिलेगा ना तो प्रोसेसिंग फीस देना पड़ेगा, और कितना देना पड़ेगा? 1.2% ऑफ लोन अमाउंट। ठीक है, interest कितना? तो interest cost is GBP 6 month LIBOR, और मार्जिन कितना? 2.5%। सर 6 मंथ LIBOR का मतलब क्या होता है? जैसे आप बैंक जाते हो ना फ्लोटिंग रेट पे, तो आपसे पूछा जाता है फ्लोटिंग रेट से कि आप 3 मंथ LIBOR भी होता है, 6 मतलब ऐसा है कि आपको, मैं फिर से बोल रहा हूँ, 3 मंथ LIBOR सपोज दिया है 10%, 6 मंथ LIBOR मान लो दिया है 9%, सपोज लिखा 9%। तो सर इसका मतलब ये नहीं होता, आप तो यार इतना पढ़ चुके, इसका मतलब ये मत मान लेना कि 3 महीने का रेट ऑफ interest 10% है और 6 महीने का रेट ऑफ interest 9% है। नहीं, बैंक आपसे पूछेगा आपको 3 महीने के लिए चाहिए कि 6 महीने के लिए चाहिए, आपने कहा 3 महीने के लिए, तो बोले ठीक है, फिर लगेगा आपको 10% पर एनम ही रहेगा। और आपने कहा नहीं 6 मंथ के लिए चाहिए, तो बोले 9% पर 9% पर एनम है। बात समझ में आ रही है? It means ये जो रेट दिया है ये मत मान लेना कि ये 3 महीने का ये 6 महीने का। सर इतने समझदार तो हमें इतना SFM पढ़ा है, ये छोटी सी बात समझाने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, पर मैंने सोचा चलो समझा देता हूँ भाई, बाद में दिक्कत नहीं होना चाहिए। आगे चले आगे, यस सर, चलो भाई ठीक है। तो interest लगेगा, interest कितना लगेगा? 6 मंथ LIBOR, जो भी वहाँ पर एनम रेट होगा उसमें हम 2.5% जोड़ देंगे। मतलब सर LIBOR जो है वो हर छः छः महीने में चेंज होगा। हाँ, तो मुझे हर छः छः महीने में interest अलग अलग देना पड़ेगा। जी सर, फ्लोटिंग है।
The 6 month LIBOR, oh, the 6 month LIBOR is expected to 1.05%. Question में अब ये बात लिखी है कि आने वाले हर छः महीने 6 मंथ LIBOR जो रेट है वो हमेशा 1.05% रहेगा। इसका मतलब मुझे हर छः महीने में interest जो आएगा वो आएगा 1.05 प्लस 2.5% पर एनम, फिर वो 6 मंथ का हम पे कर देंगे। ये पर एनम है, याद रखना, ये पर एनम है 1.05। ओके ठीक है सर, आगे चले। चलो interest का तो हमको समझ में आ रहा। अभी अभी मैंने कहा ना, अभी सिर्फ हम question रीड कर रहे हैं, अभी हमने हमें नहीं मालूम कि क्या आगे पूछ रहा। आगे चलते हैं। K Limited also entered into GBP INR hedge at 1 GBP is equal to 90 rupees to cover the exposure on account of the above ECB loan and the cost of hedge is coming to 4% per annum. सुनो ध्यान से, आज आप उधार ले रहे हो, कौन सी करेंसी उधार ले रहे हो? पाउंड। आज से कुछ समय बाद चुकाना पड़ेगा। यस सर, चुकाना कब पड़ेगा? सीधा 5 साल बाद चुकाना पड़ेगा या हर साल थोड़ा थोड़ा चुकाना पड़ेगा? ये भी बात है, पर जब भी जो भी चुकाना पड़ेगा तब आपको पाउंड में तो पेमेंट करना पड़ेगा। उस समय पाउंड कहाँ से आएगा? फिर से बोल रहा हूँ, फिर से फिर से बोल रहा हूँ, ध्यान से समझना। उधार कौन सी करेंसी में लिया है? पाउंड। तो पेमेंट भी आज नहीं तो कल कौन सी करेंसी में करना पड़ेगा? पाउंड्स। तो पाउंड्स का रेट <clears throat> फ्यूचर में मुझे पाउंड्स खरीदना पड़ेगा। यस, अगर पाउंड्स का रेट बढ़ गया तो खेल खत्म। बहुत आप इंडिया से पैसा नहीं ले रहे हो, आप बाहर से पैसा ले रहे हो, कम interest लग रहा होगा शायद आपको, आपने ले रहे हो, पर आप एक बात भूल गए कि चलो ठीक है रेट ऑफ interest कम है इसलिए आप बाहर से ले रहे हो, हो सकता है, पर अगर पाउंड का रेट बढ़ गया फ्यूचर में आप तो बर्बाद हो जाओगे। तो उसको हेज करने के लिए बोले आपको एक पाउंड नब्बे रुपए का मिलेगा साहब, टेंशन मत लीजिए, एक पाउंड नब्बे रुपए का मिलेगा आज, आज से दो साल बाद, आज से चार साल बाद, आज से पांच साल बाद आपको नब्बे रुपए के हिसाब से पाउंड मिल जाएगा, लेकिन इसका cost आ रहा है फोर परसेंट पर एनम। हालांकि ये बाई सेल स्वैप और सेल बाई स्वैप करके एक हम टॉपिक में उस मैटर पे अभी कुछ भी डिस्कशन और आपको कंफ्यूज नहीं करना चाहता, ठीक है। मांग क्या रहा सर? देखो, as a finance manager given the above information and taking 1 GBP is equal to नब्बे रुपया, calculate the overall cost both in percentage and rupees term on an annual basis. हमें क्या निकालना है? हमें निकालना है ओवरऑल cost ECB का। तो सोच, तो सोचो बेटे सोचो, मैं बाहर से Loan ले रहा हूं, बाहर से, तो मुझे कौन कौन सा cost पड़ रहा है?
यूके से लोन लेने पे एक तो साहब आपको लगेगा प्रोसेसिंग फ़ी, एग्री, यस, पर प्रोसेसिंग फीस एक ही बार देना। दूसरा क्या लगेगा? दूसरा लगेगा इंटरेस्ट, वो तो हर साल जाएगा, ठीक, हर छः छः महीने में जाएगा, हमको तो साल भर का देखना ना एनुअल। तीसरा क्या लगेगा सर? हम लोगों को तीसरा जो लगेगा वो लगेगा कॉस्ट ऑफ हेजिंग। इसी की वजह से तो हेज करना पड़ रहा, और हेज करने का कॉस्ट कितना है? 4% पर एनम, ठीक। पहले वाला पॉइंट में कोई प्रॉब्लम नहीं है तो मैं फर्स्ट पॉइंट पहले करवा देता हूँ। QUESTION थोड़ा सा मैं छोटा कर देता हूँ। पॉइंट नंबर 1 कर रहा हूँ, मेरे साथ साथ करोगे। क्या मांगा? Calculate the overall cost. Fast, calculation of overall cost, ठीक। तो सर सबसे पहले हम किसमें निकाले? सबसे पहले सर जी हम परसेंटेज में निकाल ले क्या? ओके, तो सबसे पहले लिखते इन परसेंटेज। अच्छा एनुअल बेसिस है, चलो लिखा नहीं है, आप लिख लेना इन परसेंटेज, ठीक है सर। तो क्या क्या लग रहा है? सबसे पहले मैंने क्या बोला? इंटरेस्ट। पहले इंटरेस्ट की बात कर लेते हैं, ठीक है सर। परसेंटेज में देखते हैं इंटरेस्ट कितना लग रहा है। और इंटरेस्ट के लिए साफ-साफ लिखा हुआ था जितना भी LIBOR है 1.0, उसमें मार्जिन जोड़ देना। मतलब सर हम यहाँ ऐसा लिख सकते हैं क्या, 1.05 प्लस मार्जिन कितना भाई एक्स्ट्रा लिया जा रहा है 2.5% इज इक्वल टू कितना हो गया 4, 3.55%। परसेंटेज में पहले निकाल ले रहे फिर ये पर एनम है, ये 6 मंथ का नहीं है, ये है पर एनम, ठीक है। इंटरेस्ट के अलावा और क्या लग रहा है? कॉस्ट ऑफ हेजिंग, और कॉस्ट ऑफ हेजिंग कितना पड़ा, ये तो दिख ही रहा 4% पर एनम, ठीक है। अब इसके अलावा और क्या लग रहा है, इसके अलावा लग रहा है प्रोसेसिंग फीस। यहां दिक्कत है, प्रोसेसिंग फीस या अपफ्रंट फी कितना दिखाई दे रहा है, 1.2%, 1.2%। क्या हर साल का 1.2% है? नहीं, एक साथ हमने 1.2% दे दिया। सवाल ये है क्या हमें राइट ऑफ करना पड़ेगा? यस। अगर मैं कहता हूं 1.2% एक साथ जा रहा है तो हर साल को मैं क्या आप राइट ऑफ कर सकते हो इस खर्च को? यस। तो 1.2 डिवाइड किससे होगा? 1.2% तो एक साथ गया ना, डिवाइड किससे होगा? 5 से होगा कि 3.4 से होगा? बस यही सवाल है। और ये 3.4 है क्या सर? सबसे मुश्किल QUESTION। अब भाई देखो, मैं कहूँगा बॉन्ड ड्यूरेशन पढ़ा होगा या फिर मैं कहूँगा एवरेज ड्यू डेट पढ़ा होगा, इन सब चीज़ों की कोई रेलिवेंसी नहीं है, पर फिर भी मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ। मैं सिर्फ और सिर्फ क्या डिस्कशन करने की कोशिश कर रहा हूँ, एक ही जगह फंसा हुआ हूँ। प्रोसेसिंग फीस 1.2% मेरे समझ में आ गया, पर 1.2 मुझे हर साल का कितना, यहाँ जोड़ दूंगा एनुअल बेसिस पे, पर डिवाइड किससे करूँ, 3.4 से करूँ कि 5 से करूँ? बस इतना सा QUESTION है। सुनो मेरी बात, ये आपके QUESTION से कोई लेना देना नहीं है, QUESTION से कोई लेना देना नहीं है। बस एक सिंपल सा QUESTION मैं आपसे पूछ रहा हूं, वो जो आपने उधार लिया है 10 मिलियन पाउंड्स, उसका रिपेमेंट कैसे हो रहा है? या फिर मैं आपसे एक बात पूछूं, एक बात पूछूं, सोच समझ के आंसर देना बेटे, बिल्कुल रिलैक्स होके। एक सिंपल सा QUESTION पूछ रहा हूं, सिंपल सा। जो हमने उधार लिया है 10 मिलियन पाउंड्स, उस पर ब्याज देना पड़ेगा? यस। क्या हर साल का ब्याज, हर साल का ब्याज 4% ही होगा? हर साल का इंटरेस्ट जो भी हो, कितना था यार इंटरेस्ट? हाँ, मेरा QUESTION है क्या हर साल इंटरेस्ट पूरे 90 लाख पे ही, पूरे 10 मिलियन पाउंड्स पे देना पड़ेगा? क्या हर साल 3.55% देना पड़ेगा? यस सर। तो क्या अगले साल नेक्स्ट ईयर भी 10 मिलियन का 3.55% जाएगा? क्या थर्ड ईयर में भी 10 मिलियन का 3.55% जाएगा? इसका मतलब आप ये एज्यूम कर रहे हो कि जो भी पेमेंट होगा, जो भी पेमेंट होगा वो सीधा लास्ट में होगा।
जबकि ऐसा कहीं भी नहीं लिखा, इस QUESTION में कहीं भी नहीं लिखा है कि पेमेंट सीधे लास्ट में होगा। पॉइंट नंबर थ्री छोड़ दो, पॉइंट नंबर थ्री अलग है, पेमेंट सीधे। ऐसा भी तो हो सकता है कि हमने आज उधार लिया है दस मिलियन पाउंड्स, हो सकता है अगले साल कुछ रिपे कर देंगे, हो सकता है अगले साल प्रिंसिपल रिपे करेंगे। सवाल तो यही है ना बेटे, आपने कभी एवरेज ड्यू डेट पढ़ा है? मैं आपको वो एग्जांपल समझा रहा हूँ, शायद आपको कुछ बातें समझ में आ जाए। ये एवरेज मैच्योरिटी लाइफ क्या होता है, सुना ध्यान से, ये इसका QUESTION से कोई लेना देना नहीं है। अगर इस QUESTION बिल्कुल स्पीड से काम करूंगा, यहाँ बहुत ज़्यादा है। उधार कितना लिया था? टू मिलियंस, टू मिलियंस। अब टू मिलियंस पे कितने साल के लिए उधार लिया? मान लो पाँच साल के लिए उधार लिया, पाँच साल। तो क्या टू मिलियंस पे ब्याज देना पड़ेगा? यस। तो क्या हर साल टू मिलियंस पे मिलेगा? ऐसा तो नहीं है, रिपे। तो यहाँ क्या हो रहा है, पहले साल जो टू मिलियंस उधार लिया वो इस तरह से लिया, पॉइंट सेवन फाइव उधार लिया, यहाँ पाँच ग्यारह दो हज़ार, फिर पॉइंट फाइव उधार लिया और फिर पॉइंट सेवन फाइव, ये आ गया टू मिलियन। तो उनका ये कहना है यार सर पॉइंट सेवन फाइव उधार लिया तो पहले सीधा टू मिलियन पर इंटरेस्ट नहीं लगेगा, पॉइंट सेवन फाइव पे लगेगा चौबीस दिन का इंटरेस्ट। फिर बोले जैसे जैसे रिपे भी तो होगा, पॉइंट टू तो रिपे होगा तो वो अमाउंट कम होते जाएगा और इंटरेस्ट उस हिसाब से लगते जाएगा। तो अब ये दिक्कत क्या आ गई? दिक्कत ये आ गई, एवरेज ड्यू डेट में पढ़ने को मिला होगा आप, बेसिक चीजें बता रहा हूँ। उसमें हम एक डेट निकालते थे, हम इस तरह से इंटरेस्ट का कैलकुलेशन नहीं करते थे, हम ये कहते थे एक पीरियड निकल जाए। अगर आप इस तरह से अलग-अलग इंटरेस्ट का कैलकुलेट करो, चाहे आप एवरेज मैच्योरिटी निकाल लो और सीधा इंटरेस्ट का कैलकुलेट करो, आंसर एक जैसा आता था। डिटेल में समझाना मुश्किल है, मैं बस आपको इतनी बात बोल रहा हूँ। 3.2851 ये एवरेज मैच्योरिटी है क्या? अगर मैं कहूँ कि मैं सीधा सीधा 2 मिलियन का इंटरेस्ट निकालूं, 2 million into rate of interest कुछ भी पकड़ लो, आठ परसेंट पर एनम इंटू, या तो पहले पॉइंट सेवन फाइव का 24 दिन का निकालूं, फिर 1 पॉइंट इस तरह से निकालूं, या फिर सीधा क्या कर लूं 3.2851। बात करता हूं, this is average maturity period. Average maturity period का मतलब क्या हुआ? मतलब बस इतनी सी बात है कि इफेक्टिव ईयर्स, इफेक्टिव ईयर्स पाँच साल नहीं, पाँच साल का ब्याज नहीं लग रहा, 3.2851 ईयर्स का इंटरेस्ट लग रहा है। सर वो सब छोड़िए, सबसे इंपॉर्टेंट QUESTION अभी जो फंसे हम एक ही जगह फंसे, हमारा काम हो चुका है। और हम फंसे कहाँ हैं? डिवाइड किससे करेंगे? 1.2 को 5 से करेंगे कि 3.4 से करेंगे, इफेक्टिव ईयर्स से करेंगे या फिर 5 ईयर्स से करेंगे? आंसर बड़ा सिंपल सा है, हमें इफेक्टिव, अगर मैं अकाउंटिंग पढ़ा रहा हूँ तो डिवाइडेड बाय 5 होता। SFM में मुझे effective years average loan maturity period से डिवाइड करना पड़ेगा, मुझे किससे डिवाइड करना पड़ेगा? 3.4 से डिवाइड करना पड़ेगा। बात खत्म। और सर और डिटेल में हमको समझना है तो एवरेज ड्यू डेट यहाँ समझाना थोड़ा सा मुश्किल जाएगा, लंबी क्लास चली जाएगी। 1.2 डिवाइडेड बाय 3.4, तो आंसर कितना जाएगा?
0.353 percentage जोड़ लो भाई, और तो कुछ है नहीं। 3.55 प्लस 4 प्लस 0.353, तो आंसर है 7.9%, खत्म। ठीक है सर, बस और कुछ नहीं करना था मुझे। क्या निकालना, overall cost in percent annual basis, ये पर एनम है ना सर, यस एनुअल बेसिस बोला था, एनुअल बेसिस पे निकालूं, ये पर एनम है। क्या क्या लिया दिख रहा है आपको, एक तो इंटरेस्ट ले लिया, दूसरा क्या लिया, दूसरा लिया cost of hedging 4% per annum है। बस यही एक प्रोसेसिंग फीस का दिक्कत था, इसमें कोई शक नहीं है कि प्रोसेस की फीस एक बार ही पे हो रही है, नो डाउट, पर सवाल बस एक ही जगह फंसे थे कि डिवाइड किससे किया जाए, 3.4 से किया जाए या फिर 5 से किया जाए, तो आंसर है 3.4 से होगा। इफेक्टिव ईयर जो एवरेज है ना, उस ईयर से आपको डिवाइड करना पड़ेगा। अब किसमें निकालना, इन रुपीस, रुपीज में निकालना बड़ा आसान है। कैसे निकलेगा, कितने का लोन है, 10 मिलियन GBP पाउंड, 10 मिलियन को क्या बोल सकते हैं, 100 लाख, 10 मिलियंस इंटू एक्सचेंज रेट कितना है, 90 रुपए इंटू जो परसेंटेज में है, रुपीज में बोला ना इसलिए, पाउंड में बोलता तो वो मैं सीधा कर लेता। निकाल लो, ये आ गया, ये रुपीज में निकलेगा। ठीक है, तो आप इस तरह से भी काम कर सकते थे। ये आ गया सेवन करोड़ इलेवन लैक्स रुपीस। तो ये इस तरह से आ, पहला पॉइंट मेरा अगर हो गया, अगर मैं सीधा सीधा कहूँ फर्स्ट पॉइंट मेरा हो चुका है, ये एनुअल बेसिस पे काम हुआ, एनुअल बेसिस पे, बस और कुछ नहीं करना था। सर सजेस्टेड में क्या आंसर दिया हुआ, अगर मैं कहूँ फर्स्ट पॉइंट में बस इतना ही करना है, यस फर्स्ट पॉइंट हो चुका है। सजेस्टेड में प्रॉब्लम कहाँ है, प्रॉब्लम सिर्फ एक ही जगह ही, कहाँ डिवाइड किससे किया, 3.40 से, बाकी तो इसमें कोई प्रॉब्लम होना ही नहीं था। सजेस्टेड में क्या कैसे किया गया, फर्स्ट पॉइंट तो दिख रहा है आपको। भाई साहब लोगों ने क्या किया, फर्स्ट पॉइंट का आंसर उन्होंने तीन चार तरीके से बताया है। फर्स्ट जो तरीका है वो भी मैं आपको समझा देता हूँ उसने कैसे किया है। एक तो अपफ्रंट फीस कैलकुलेट हुआ, अगर इस तरह से करना चाहते हो तो ऐसे भी कर लो। अपफ्रंट फीस कितना दिखाई दे रहा है, अपफ्रंट फीस ये 10 मिलियन का वन, ये रुपीज़ में क्यों लिखा है भाई, पाउंड में हो गए, ये पाउंड में निकला वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड और interest three point five, three point four, ये ओवरऑल लिख रहे हैं ये, और ये भी थ्री पॉइंट हेजिंग कॉस्ट। तो इन्होंने क्या निकाला, ओवरऑल निकाला। किस में निकाला, ये रुपीस गलती से लिखा हुआ, ये पाउंड में निकाला आंसर पाउंड में। और फिर क्या किया उन्होंने, बोले इतना पाउंड टोटल कॉस्ट आ रहा है, इतना पाउंड टोटल कॉस्ट आ रहा है कितने पे, 100 लाख, ये जो भी हो, ठीक है, 10 मिलियंस, ये भी पाउंड में है। इतना पाउंड टोटल कॉस्ट आ रहा है इतने पाउंड पर, पर इतना पाउंड थोड़ी नहीं मिल रहा है हमको, प्रोसेसिंग फीस कट के मिलेगा, इसलिए उन्होंने प्रोसेसिंग फीस माइनस कर दिया, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। इतना कॉस्ट आ रहा है, इतना रुपए हमको मिला है, जबकि ये टोटल कॉस्ट कितने आ रहा है, 3.4 इयर्स के लिए आ रहा है, तो एक साल का कॉस्ट कितना होगा, तो आंसर कितना आ गया, 8%। और फिर उन्होंने क्या किया, और उसी हिसाब से फिर ये 8% को कन्वर्ट करके निकाल लिया। ये कैसे निकाल रहा है, दिख रहा है आपको, जो भी आंसर आया था पाउंड्स में उसको 90 से मल्टीप्लाई कर दिए तो रुपीस में आंसर आ गया, जो कि है 3.4 ईयर्स का, तो एक साल का कितना। इतना घुमाकर करने की जरूरत नहीं थी, बस इन्होंने खास बात क्या किया, उन्होंने कहा यार 1,20,000 जो प्रोसेसिंग फीस है ना, वो हमें दस, दस मिलियन पाउंड्स नो डाउट मिल रहा, पर 1,20,000 पाउंड तो कट के मिलेगा ना, तो उन्होंने ऐसा किया। एक्चुअली में कॉस्ट ऑफ कैपिटल में हम ऐसे ही करते थे, पर उनका कहना है कि जो ऐसे नहीं कर पा रहा है वो ऐसा कर लो नॉर्मल, भाई इतना पाउंड का खर्चा है, कॉस्ट पड़ रहा है टोटल 3.4 ईयर्स का, इतने पे, तो फिर 7 पॉइंट, मतलब इसमें से 1,20,000, उन्होंने कहा अल्टरनेटिव आप 1,20,000 माइनस नहीं भी करो तो भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। फिर निकाला, फिर फाइनली उन्होंने एक आंसर बताया और आंसर वही बताया जो हमने सोल्व किया, और ये मुझे सबसे अच्छा लगा, इजी भी है। इसमें क्या किया गया, सीधा सीधा 3.55 प्लस 4 7.55 और एमोर्टाइज किया उन्होंने 0.3, तो आंसर कितना आ गया 7.9%, और फिर फाइनल आंसर उन्होंने यहाँ निकाल लिया, ठीक है। तो फर्स्ट पॉइंट में कोई प्रॉब्लम है क्या? फर्स्ट पॉइंट में कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब आ जाते हैं हम सेकंड पॉइंट, ये नोट कर लिया आप लोगों ने? यस सर। सेकंड पॉइंट में क्या बोल रहा है, what is the cost of hedging in rupee term. Cost of hedging बोल रहा है, पर कॉस्ट ऑफ हेजिंग परसेंटेज में नहीं बोल रहा, कॉस्ट ऑफ हेजिंग किसमें बोल रहा है, रुपीस में। सर कॉस्ट ऑफ हेजिंग तो दिख तो रहा है 4%, पर ये क्या है, पर एनम, और मुझे किसमें निकालना है, रुपीस। पहला क्वेश्चन, क्या कॉस्ट ऑफ हेजिंग परसेंटेज में निकालना है? नहीं, परसेंटेज में अगर निकालना होता तो ये दिया रुपीस में, ठीक है सर दिक्कत नहीं है, रुपीस में भी निकालेंगे। सवाल है एनुअल बेसिस पे बोला कि टोटल बोला है, कुछ लिखा नहीं है, Cost of hedging in rupees term, बस ये लिखा। एनुअल बेसिस पे निकालना है कि टोटल निकालना है, कुछ भी नहीं लिखा, तो हम दोनों ही निकाल लेते हैं, टेंशन खत्म। तो ठीक है, निकाले, यस। सेकंड पॉइंट कर रहे हैं cost of hedging in rupees. तो पहले एनुअल बेसिस निकाल ले क्या, यस, एनुअल बेसिस 4% है, निकालते हैं कितना पाउंड, 10 मिलियन, एक्सचेंज रेट कितना है 90, इंटू कितना परसेंट, 4%, सिंपल है। ये रुपीस में आ गया कितना है, 3 करोड़ 60 लाख, नहीं सर 36 करोड़, ठीक है भाई 36 करोड़, दो चार, दो चार छः है, दो चार छः सात हो गया क्या, ठीक। अब क्या करना है, अब किसमें निकालना, अब निकाल लेते हैं हम ओवरऑल। सर ओवरऑल कैसे निकालोगे, ओवरऑल हो जाएगा रुपीस, अच्छा आप चाहो तो जीरो हटा के भी काम कर सकते हैं, इंटू थ्री पॉइंट फोर, बारह करोड़ चौबीस लाख रुपए। ये भी किसमें निकला, रुपीस में। सीधी सी बात, ये किसमें है, ये सर ये रुपीस में, और ये किसमें है, ये भी रुपीस में। ये एनुअल बेसिस पे है और ये overall cost, cost of hedging भर बोला था बस, इसलिए मैंने दोनों में निकाल लिया। लास्ट वाला पॉइंट जान, टेंशन वाला लास्ट वाला पॉइंट क्या बोल रहा है, if K Limited wants to pursue an aggressive approach, what would be the net gain or loss? Aggressive approach का मतलब क्या हुआ सर? एग्रेसिव अप्रोच उनका ये कहना है कि हम hedging नहीं करते, हम ये जो पैसा दे रहे हैं ना हमको नहीं देना, ठीक है भाई, तो फंस जाओगे, पाउंड का रेट चेंज हुआ तो बोले जो होगा देखेंगे। क्या बोल रहा, K Ltd if rupees depreciate or appreciate against GBP by 10% at the end of fifth year, assuming that loan is repaid in GBP at the end of 5 year. बोले मान लो आपने hedging नहीं किया, बहुत अच्छी बात है, आपको कोई डर नहीं था, आप एग्रेसिव अप्रोच लेकर चल रहे हो, बहुत अच्छी बात है। बोले रेट आपको ये पैसा बचाना था ना, बचा लो। रेट अगर चेंज हो गया 5 साल बाद, और मान के चलो कि यहाँ बोला है बेटे, यहाँ देखो, यहाँ बोला है कि वो जो 10 मिलियन पाउंड है उसका जो रिपेमेंट होगा पूरा की पूरा सीधे 5वें साल के एंड में होगा, ठीक है। तो ओके सर, यहाँ तक बात समझ में आ रही है। यहाँ दिया, इधर कहीं नहीं दिया कि रिपेमेंट कब होगा। और मान लो जो क्या बोला है, रुपीस डेप्रिशिएट हो जाए या एप्रिशिएट हो जाए कितने परसेंट से, 10% से, तो 5 साल बाद तो बताओ आपने hedging करके अच्छा किया कि बुरा किया, ठीक। अलग से पेज ले लेता हूँ, पहला फर्स्ट पॉइंट लिखता हूँ, if INR depreciate by 10%। अब आपको, अब बेटे अब फोकस करना, अब खेल यहीं। आपको रेट दिया rupees per pound is equal to 90 रुपए। क्या डेप्रिशिएट हो रहा है सर? रुपीस डेप्रिशिएट हो रहा है। डेप्रिशिएट कितने परसेंट से? दस, दस परसेंट से, तो आपको नब्बे परसेंट नाइन पॉइंट नाइन करना पड़ेगा। सवाल इतना हिसाब से ना ध्यान से। आप हमारे आईसीएआई ने क्या कर रखा, आईसीएआई ने कहा भैया डेप्रिशिएट हो रहा है ना, मतलब क्या हो गया, मतलब ये रुपया सस्ता पाउंड महँगा, और पाउंड महँगा हो गया तो पाउंड वन कितने का, दस परसेंट से महँगा, 99 का, पाउंड वन नाइन्टी नाइन का हो गया ना पाउंड। बात सीधी, रुपया डेप्रिशिएट हो रहा मतलब पाउंड एप्रिशिएट हो रहा है, और पाउंड एप्रिशिएट हो रहा तो सीधा पाउंड वन कितना महँगा हो गया, 99 का हो गया। अगर मैं ऐसे ही करवा दूँ, बिल्कुल ऐसे ही किया इंस्टीट्यूट ने, ऐसे ही किया है, pound one is equal to ninety nine, इसका मतलब आपको 9 रुपए का लॉस है। पर इस चक्कर में अगर ऐसे मैं करवा देता हूं तो जितना मैंने फॉरेक्स पढ़ाया ना, बिल्कुल बिल्कुल बारीकियों से फॉरेक्स पढ़ाया हूं, आप अच्छे से जानते हो, बिल्कुल बारीकियों से, सब खेल खत्म हो गया, पूरा खेल खत्म हो गया।
यहाँ ICAI पे मुझे सबसे ज़्यादा गुस्सा आ रहा है। यहाँ आप एक बात बताओ बेटे, सजेस्टेड में ऐसे ही कर रखा है। मेरा QUESTION है क्या किसमें चेंज हो रहा, रेट किसका दिया है, पाउंड का डेप्रिशिएट हो रहा मतलब पॉइंट नाइन लिखना पड़ेगा, कोई शक नहीं, पॉइंट नाइन। पर सवाल है पाउंड का रेट दिया और किसमें हो रहा है, रुपीस में, तो अब मल्टीप्लाई ना होकर क्या हो जाएगा, डिवाइड। तो हम कैसे करते थे, हम करते थे 90 डिवाइडेड बाय पॉइंट नाइन, इस तरह से करते थे। काश आप लोगों को याद हो तो बात ठीक है। 90 डिवाइडेड बाय पॉइंट नाइन, तो आंसर कितना आ जाएगा, 100। इसका मतलब अगर मैं अपने हिसाब से बोलूं, जो बच्चे मुझसे पढ़े हुए हैं या किसी और टीचर से भी पढ़े हुए, मुझे मालूम है उन्होंने भी ऐसे ही पढ़ाया होगा, जो भी बच्चे पढ़े, सीधी सीधी बात है यार, हमको लॉस है, लॉस है, कितने रुपए का लॉस है, 10 रुपए का। ऐसा ही होना चाहिए। रुपया के विषय में बोला ना कि रुपया डेप्रिशिएट हो रहा है, अगर रुपया डेप्रिशिएट हो रहा तो आपको ऐसे ही करना था। इंस्टीट्यूट ने ऐसे करवा रखा है कि सर आपको 10 रुपए का लॉस नहीं, आपको 9 रुपए का लॉस है। लॉस तो है, पाउंड महँगा हो रहा है, पाउंड महँगा हो रहा तो लॉस है, पर अब छोड़ो, कुछ कर नहीं सकते। सर हमें कैसा करना है, क्योंकि अभी तक इसमें कोई और करेक्शन आया नहीं ICAI की तरफ, सजेस्टेड में ऐसे ही है, तो मैं सजेस्टेड के हिसाब से ही चलूँगा। सर क्यों? क्योंकि मैं ICAI से बढ़ के नहीं हूँ, ठीक है, और कोई मतलब नहीं। ओके सर ठीक है, तो फिर करते हैं लॉस on rupees depreciation. कितने का लॉस हो रहा है, रुपीज नाइन, नाइन कैसे आ गया, सीधा दस परसेंट, नब्बे का दस परसेंट नाइन इंटू कितना, दस मिलियन, नौ सौ लाख या नौ करोड़ बोल दो। पर आपने क्या हेजिंग सेविंग कर लिया? Yes, savings in hedging cost. Hedging cost कितना है, cost of hedge check करो। सर एक बात बताऊँ, आपने को लॉस हो रहा है, कितने का लॉस हो रहा है, नौ करोड़ का, नो doubt. पर अगर हेजिंग कर लेते तो आपको कितना कर लगता सर, हमको बारह करोड़ लगता। अब यहाँ भी एक दिक्कत है, यहाँ भी प्रॉब्लम है।
बताओ आपको कॉस्ट ऑफ हेजिंग कितना लग रहा है? बिल्कुल सीधा सीधा क्वेश्चन बोलूं, सीधा सीधा आंसर। कॉस्ट ऑफ हेजिंग कितना दिखाई दे रहा है? अगर मैं कहूं कि आपको लॉस हो रहा है दस परसेंट का, दस परसेंट का लॉस हो रहा है, लेकिन इस दस परसेंट का लॉस को बचा सकते थे, आपको खर्च कितना करना पड़ता, सिर्फ फोर परसेंट ही खर्च करना पड़ता, पर वो जो दस परसेंट है वो तो पाँच साल मिला के है ना सर। ये चार परसेंट, ये जो सीधी सी बात तीन करोड़ साठ लाख रुपए जो दिख रहा है मुझे लगेगा, कितना लगने वाला, तीन करोड़ साठ लाख रुपए मुझे लगने वाला है अगर मैं हेजिंग करता हूं तो। मत करो हेज, तीन करोड़ साठ लाख बचा लेते हैं, पर उसकी वजह से मेरा लॉस है, और मेरा लॉस कितना दिखाई दे रहा, दिख रहा आपको कितने का लॉस है, नौ करोड़ का। तो भाई एक काम करो, तीन करोड़ साठ लाख रुपए खर्च करो, अगर खर्च करोगे तो आप बचा लोगे कितना, नौ करोड़ तो बच जाएगा आपका, यही मतलब हुआ इसका। पर सवाल ये है, एक ही प्रॉब्लम है, आप तीन करोड़ साठ लाख क्यों ले रहे हो एक साल का, आप पूरा लीजिए ना, बारह करोड़ चालीस लाख, चौबीस लाख, ये पूरा की पूरा लोगे, आप तीन करोड़ साठ लाख कैसे कंसिडर कर सकते हो? आप सिर्फ एक साल का कैसे कंसिडर कर सकते हो, जबकि ये जो है ये तो पूरे पांच साल का है। हाँ, इंस्टीट्यूट ने यहाँ भी एक ही साल का लिया, पर मेरे हिसाब से मुझे ये वाला फिगर लेना चाहिए था। अब ये तो अब रट्टा मारना पड़ेगा। से-, ये लास्ट वाला पॉइंट थोड़ा सा टैक्स टेंशन वाला, saving in hedging cost, saving in hedging cost कितना, रुपीस थ्री करोड़ साठ लाख, ठीक, देख लेते हैं, तो भी लॉस है, पाँच करोड़ चालीस लाख का लॉस है, तो भी लॉस है। इट मीन साहब क्यों आपने हेजिंग नहीं की, आपको हेजिंग कर लेना चाहिए था। अगर ऐसा क्वेश्चन पूछा है तो मैं पक्का जवाब दूंगा, पर उसने के वन टू परसेंट aggressive approach, what would be the net gain और लॉस मांगा, उसने एडवाइस नहीं पूछा, ठीक है, तो क्यों दे दे। दूसरा पॉइंट भी ले, ले लेते हैं, if I N R appreciate by ten percent, यहाँ तो गेन होने वाला है, Gain on rupees appreciation. Sir आपके हिसाब से क्या होना चाहिए? मेरे हिसाब से मैं डिवाइड करता 1.10 से, मतलब मेरे हिसाब से 90 डिवाइडेड बाय 1.10, 81.81 माइनस 90 है, 8.18 का गेन दिख रहा मेरे हिसाब से, पर मेरे हिसाब से नहीं करवा रहा हूँ, सीधी सीधी बात है, 10% मतलब 9 रुपये, तो आंसर यही आ जाएगा। यहाँ कितना हो रहा है गेन, गेन 9 करोड़ का, और इसके अलावा सेविंग्स भी हो रहा है, ये भी गेन ही हो गया, savings in cost of hedge, hedging cost, तो टोटल गेन कितना हो गया 12 करोड़। ठीक, थर्ड वाले पॉइंट से मैं थोड़ा सेटिस्फाई नहीं हूँ क्योंकि दो दो जगह गलती दिख रही है मुझे, दो दो जगह। पहली गलती एप्रिसिएशन डेप्रिसिएशन अच्छे से पढ़ा नहीं है जिन्होंने भी ये क्वेश्चन सजेस्टेड बनाया है, ठीक है। दूसरा ये साहब ये आपने 1 ईयर का क्यों लिया, मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है, जबकि आपको पूरा लेना था कंप्लीट। इसके अलावा बाकी पॉइंट ठीक था, थर्ड वाला पॉइंट पर थोड़ा सा टेंशन वाला था। तो अगर कहूँ क्वेश्चन अच्छा था पर थोड़ा बहुत ना सजेस्टेड में मिस्टेक कर रखा। अगर मैं कहूँ मेरा आंसर, आंसर नंबर 1 ये दिख रहा है कि बेटे आपको आंसर नंबर 1 में तो कोई दिक्कत नहीं है, सीधा इंटरेस्ट ले लेना, हेजिंग कॉस्ट ले लेना और प्रोसेसिंग फीस में बस 3.4 से डिवाइड करना। पहले पॉइंट में दिक्कत नहीं थी। दूसरे ये इंस्टीट्यूट का आंसर है, दूसरे पॉइंट में भी दिक्कत नहीं थी, टोटल में भी निकाल लिया हमने और एनुअल बेसिस पे भी निकाल लिया, तो इसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं थी। थर्ड वाले पॉइंट में प्रॉब्लम है, एक्चुअली प्रॉब्लम एप्रिसिएशन डेप्रिसिएशन वाला है और ये वाला, पर ठीक है, ये 54 मिलियन है और ये 126 मिलियन है, मतलब 1 करोड़ 26 लाख। मेरा आंसर कितना आया था? चलिए ठीक है, कैलकुलेशन आप देख लीजिएगा, कहीं मिस्टेक हुई होगी तो कैलकुलेशन पे हम ज़्यादा फोकस नहीं कर रहे हैं। Thank you so much. अगला जो वीडियो होगा ना, अब बच्चों का और एक क्वेश्चन आ रहा है, सर रिवीजन बहुत हो गया, रिवीजन कब? रिवीजन मुझे 2-3 दिन का टाइम दे दीजिए, 3 दिन बाद मैं रिवीजन वीडियो अपलोड कर देता हूँ आपके लिए। सबसे पहला टॉपिक रहेगा derivatives. Okay, thank you, thank you so much, bye bye.